हेलो नमस्कार, स्वागत है Science Zone Coaching Center में। तो आज हम पढ़ेंगे Class12th का भौतिक विज्ञान physics का अध्याय 4, गतिमान आवेश और चुंबकत्व। गतिमान आवेश और चुंबकत्व का 30 vvi objective question देखेंगे, जो 2023 बोर्ड exm के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। तो आप इस वीडियो के पूरे अंत तक बने रहिएगा, इस वीडियो को मिस मत कीजिएगा, vvi question है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, जब किसी एमीटर को शंट किया जाता है तो इसकी माप सीमा क्या होती है? तो ऑप्शन है बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, बढ़ती है। जब किसी एमीटर को शंट किया जाता है तो इसकी माप सीमा बढ़ती है। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर बनाने में ज़रूरत है। तो गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर बनाने में क्या ज़रूरत है? तो ऑप्शन है उच्च प्रतिरोध का, निम्न प्रतिरोध का, संधारित्र का, प्रेरण कुंडली का। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, उच्च प्रतिरोध का। गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर बनाने में ज़रूरत है उच्च प्रतिरोध का। तीसरा क्वेश्चन है, त्वरित आवेश उत्पन्न करती है। तो त्वरित आवेश क्या उत्पन्न करती है? तो ऑप्शन है अल्फा किरणें, गामा किरणें, बीटा किरणें, विद्युत चुंबकीय तरंग। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, विद्युत चुंबकीय तरंग। त्वरित आवेश उत्पन्न करती है विद्युत चुंबकीय तरंग। चौथा क्वेश्चन है, चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक है। तो चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक क्या होता है? तो ऑप्शन है टेस्ला, वेबर, हेनरी, फैराड। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा टेस्ला। चुंबकीय क्षेत्र या चुंबकीय प्रेरण का एसआई मात्रक टेस्ला होता है। क्वेश्चन नंबर 5 है, 30 डिग्री सेल्सियस पर आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश करता है तो उसका पथ हो जाता है। तो उसका पथ क्या हो जाता है? तो ऑप्शन है वृत्ताकार, हेलिकल, दीर्घवृत्तीय, सीधी रेखा। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा हेलिकल। तो उसका पथ हेलिकल हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 6 है, दो गतिशील आवेशों के बीच लगता है। तो दो गतिशील आवेशों के बीच कौन सा बल लगता है? तो ऑप्शन है केवल कूलम्ब बल, चुंबकीय बल, नाभिकीय बल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा चुंबकीय बल। दो गतिशील आवेशों के बीच चुंबकीय बल लगता है।
क्वेश्चन नंबर सात है, किसी आवेशित कण को चुंबकीय क्षेत्र रेखा के अनुदिश गति दी जाती है तो कण पर कार्यकारी बल होगा। तो कण पर कार्यकारी बल क्या होगा? तो ऑप्शन है वेग की दिशा में, वेग की दिशा के विपरीत, वेग की दिशा के लंबवत या शून्य। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा शून्य। किसी आवेशित कण को चुंबकीय क्षेत्र रेखा के अनुदिश गति दी जाती है तो कण पर कार्यकारी बल शून्य होगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, दो समांतर तारों में विपरीत दिशाओं में धाराएं प्रवाहित होती है तो वे ऑप्शन है एक दूसरे को विकर्षित करते हैं, एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, एक दूसरे पर कोई बल नहीं लगता है, एक दूसरे की धाराओं को नष्ट करते हैं। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा एक दूसरे को विकर्षित करते हैं। दो समांतर तारों में विपरीत दिशाओं में धाराएं प्रवाहित होती है तो वे एक दूसरे को विकर्षित करते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ है, एक वोल्ट मीटर को आमीटर में बदला जा सकता है तो कैसे? तो ऑप्शन है इसके समानांतर में उच्च प्रतिरोध को जोड़कर, इसके श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध को जोड़कर, इसके समानांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध को जोड़कर, इसके श्रेणी क्रम में निम्न प्रतिरोध को जोड़कर। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, इसके समानांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध को जोड़कर एक वोल्टमीटर को आमीटर में बदला जा सकता है। क्वेश्चन नंबर दस है, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज की थी। तो विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज किसने किया था? तो ऑप्शन है एम्पियर ने, ऑर्स्टेड ने, फ्लेमिंग ने, फैराडे ने। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा ऑर्स्टेड ने। विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव की खोज ऑर्स्टेड ने किया था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध होता है। तो एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध क्या होता है? तो ऑप्शन है कम, अधिक, अनंत, शून्य। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा अनंत। एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध अनंत होता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, धारावाही वृत्तीय कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रहता है। तो ऑप्शन है कुंडली के तल में, कुंडली के तल के लंबवत, कुंडली के तल से 45 डिग्री पर, कुंडली के तल से 180 डिग्री पर। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा कुंडली के तल से लंबवत। धारावाही वृत्तीय कुंडली के केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र कुंडली के तल के लंबवत होता है।
क्वेश्चन नंबर तेरह है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। तो एक समान चुंबकीय क्षेत्र कैसे उत्पन्न होता है? तो ऑप्शन है, सीधे धारावाही तार से वृत्तीय लूप में धारा के प्रवाह से उसके केंद्र पर, वृत्तीय लूप में धारा के प्रवाह से उसकी अक्ष पर, परिनलिका में धारा के प्रवाह से उसके भीतर। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, परिनलिका में धारा के प्रवाह से उसके भीतर एक समान चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, गैल्वेनोमीटर में शंट का व्यवहार किया जाता है। तो गैल्वेनोमीटर में शंट का व्यवहार क्यों किया जाता है? तो ऑप्शन है, उसकी सुग्राहिता बढ़ाने के लिए, उसका प्रतिरोध बढ़ाने के लिए, विद्युत धारा के कारण उसे टूटने से बचाने के लिए, उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, विद्युत धारा के कारण उसे टूटने से बचाने के लिए गैल्वेनोमीटर में शंट का व्यवहार किया जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, लॉरेंज बल की दिशा ज्ञात करने का नियम है। तो ऑप्शन है, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम, मैक्सवेल का दाएं हाथ का कॉर्क स्क्रू नियम, एम्पियर का तैरने का नियम। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम लॉरेंज बल की दिशा ज्ञात करने का नियम है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, एक तार में विद्युत धारा पश्चिम से पूर्व की ओर प्रवाहित हो रही है जो कि उत्तर की ओर दिष्ट चुंबकीय क्षेत्र में रखा है, तो तार पर कार्यशील बल की दिशा होगी। तो ऑप्शन है पूर्व की ओर, पश्चिम की ओर, ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, एक वोल्टमीटर को आमीटर में बदला जा सकता है। सेम क्वेश्चन दो बार टाइप हो गया है, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, इसके समांतर क्रम में निम्न प्रतिरोध को जोड़कर। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह है, चल कुंडली गैल्वेनोमीटर की सुग्राहिता बढ़ाई जा सकती है। तो ऑप्शन है, कुंडली में फेरों की संख्या घटाकर, चुंबकीय फ्लक्स को बढ़ाकर, कुंडली के क्षेत्रफल को घटाकर, प्रति एकांक ऐंठन को बढ़ाकर। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स को बढ़ाकर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, चल कुंडली धारा मापी में कुंडली के मध्य नरम लोहे की कोर्ड रखते हैं ताकि, ऑप्शन है चुंबकीय क्षेत्र समरूप हो जाए, चुंबकीय क्षेत्र का मान प्रबल एवं त्रिज्य हो, चुंबकीय क्षेत्र केवल त्रिज्य हो, कुंडली का प्रतिरोध शून्य हो। तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र का मान प्रबल एवं त्रिज्य हो।
क्वेश्चन नंबर बीस है, पृथ्वी के चुंबकीय तत्व है। तो पृथ्वी के चुंबकीय तत्व क्या है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, तीन राशियां जो पृथ्वी के चुंबकीय व्यवहार का वर्णन करती है पृथ्वी के चुंबकीय तत्व कहलाती है। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, प्रेरित विद्युत वाहक बल की ध्रुवता किसके द्वारा पाई जाती है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, लेंज का नियम। लेंज का नियम द्वारा प्रेरित विद्युत वाहक बल की ध्रुवता पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, समरूप वेग से चलायमान आवेश उत्पन्न करता है। तो समरूप वेग से चलायमान आवेश क्या उत्पन्न करता है? तो ऑप्शन है केवल विद्युतीय क्षेत्र, केवल चुंबक चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र। समरूप वेग से चलायमान आवेश विद्युत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करता है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र में संबंध होता है। तो विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र में कैसा संबंध होता है? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, V बराबर ई बटा बी। V बराबर ई बटा बी विद्युत क्षेत्र तथा चुंबकीय क्षेत्र में संबंध होता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, शंट के प्रयोग में धारामापी की सुग्राहिता ऑप्शन है घट जाती है, बढ़ जाती है, अपरिवर्तित रहती है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ये हो जाएगा, घट जाती है। शंट के प्रयोग में धारामापी की सुग्राहिता घट जाती है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, चुंबकीय फ्लक्स की एसआई मात्रक है। तो चुंबकीय फ्लक्स की एसआई मात्रक क्या होता है? तो ऑप्शन है टेस्ला, गाउस, एम्पियर, वेबर। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, वेबर। चुंबकीय फ्लक्स की एसआई मात्रक वेबर होता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, अधिष्ठापन की भूमिका तुल्य है। तो ऑप्शन है संवेग, बल, ऊर्जा, जड़ता। तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, जड़ता। अधिष्ठापन की भूमिका तुल्य है जड़ता से। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, गैल्वेनोमीटर को वोल्टमीटर में परिवर्तित करने के लिए हमें क्या परिवर्तित करना चाहिए? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, उच्च प्रतिरोध गैल्वेनोमीटर के समानांतर जोड़ना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, क्या चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हमेशा बंद लूप बनाती है? तो ऑप्शन है yes, no, sometime, none of this. तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा यस। चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं हमेशा बंद लूप बनाती है। इसका सही आंसर ए हो जाएगा हाँ। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, एक आदर्श परिनलिका की धारा दुगनी कर देने पर इसके अंदर चुंबकीय प्रेरण की सदिश का परिणाम क्या होगा? तो ऑप्शन है दुगुना हो जाएगा, समान रहेगा, आधा रह जाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा, दुगुना हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, लास्ट क्वेश्चन है, प्रेरित विद्युत वाहक बल निम्नलिखित में से किसके समान है? तो ऑप्शन है बल, कार्य, शक्ति, आवेग। तो इसका सही आंसर ए हो जाएगा बल। प्रेरित विद्युत वाहक बल निम्नलिखित में से बल के समान है। यदि आप अभी तक मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर नहीं किए हैं तो जितना जल्दी हो सके लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। हम इसी तरह से vvi question upload करते रहते हैं।